मेरी एक ना फ्रेंड है।
अच्छा।
वो बहुत बहुत मतलब बहुत पैसे वाली है, वो अच्छा खासा घर बार है उसका, बहुत पैसे वाली है वो।
अच्छा।
इकलौती है वो।
अच्छा।
तो वो ना तुमको पसंद करती है। तुम कितने गंदे इंसान हो ना।
क्या गंदा इंसान हूँ?
कितना क्या ही बोलूँ। तो hey guys, welcome back to my new prank video. तो आज फिर से करेंगे इसके पापा के ऊपर prank. तो मैं हो चुकी हूँ रेडी, साड़ी वाड़ी पहन के आराम से। तो आज का prank बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और prank जो होने वाला है वो ये है कि मतलब इसके पापा का एक छोटा सा टेस्ट करेंगे कि वो मुझसे कितना प्यार करते हैं। मैं उनसे ये बोलूँगी कि भाई मेरे को ना बहुत ज़्यादा अमीर बनना है, ये वो मेरी एक फ्रेंड है और वो ना इसके पापा से प्यार करती है, वो उससे मैं, मैं इनके पापा को प्रपोज़ करूँगी उसका कि वो उससे शादी कर ले। तो देखते हैं आगे, देखते हैं, आप देखना prank को, फिर आपको समझ में आएगा। तो prank को देखना ज़रूर, स्किप मत करना, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर लेना, है ना भाई? बोल दे, बोलो, कमेंट कर देना अच्छे अच्छे। डुगो आजा रील्स बनाएंगे। शिवू तू सुनने नहीं, टूनी टुनटी तू टुनटी नहीं है पापा को पार्टी मम्मा के।
कहीं जा रही है क्या?
नहीं तो
कैसे आजकल साड़ी वाड़ी पहन के बैठी रहती है तुम?
क्यों अच्छी नहीं लग रही मैं?
अच्छी तो लग रही है, मतलब कहीं जा रही है वैसे तो पहनती ना आई।
अरे यार अच्छा लगता है साड़ी में, मतलब अच्छे लगते हैं ना, अमीर अमीर सी फीलिंग आती है।
हम्म। आज क्या हो गया तेरे को, कैसे अमीरों वाली फीलिंग आने लग गई?
अरे बड़े बड़े लोग ऐसी तो पहनते हैं, रोज़ साड़ी पहनते हैं, अच्छी अच्छी चूड़ियाँ पहनते हैं, मेकअप वेकअप करके।
अच्छा जी, तो तू बड़ी लोग है।
अब एक बात बताओ, अगर अमीर नहीं हो सकते तो क्या अमीरों जैसे शौक भी नहीं पूरे कर सकते?
हम्म। आह, कैसे?
कैसे ऐसे साड़ी वाड़ी पहन के आराम से घर में मेकअप वेकअप करके रोज़ बैठना अच्छा लग रहा है ना?
हम्म। अच्छा। अच्छा, क्यों चोचलेबाजी कर रखी है तूने? है कोई ऐसे और तेरे
ऐसे ही। <laughs> क्यों हंसेगा, हद है।
डेली डेली घर में भी साड़ी, कहीं जावा आवा तो सही भी लगा है।
क्यों, बहुत लोग होते हैं जो क्या कहते हैं घर में साड़ी पहनते हैं।
ओ तू ये है रानी, क्वीन है तू ही।
हम्म यार लेकिन कितना अच्छा होगा ना जैसे हम अमीर हो जाएं, करोड़पति हो जाएं, कितना अच्छा लगेगा ना।
हम्म। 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 हम्म।
हमारा अपना घर होगा, कार होएगी, ड्राइवर होगा।
कौन सा सपना देख लिया आज?
<laughs> ये मेरा लेकिन ये सपना है कि मतलब मेरा अपना बड़ा घर हो, ये हो, अच्छा लगेगा मुझे।
हम्म। कितनी सैलरी है हमारी?
हम्म
पंद्रह हजार रुपये।
जो भी है, ऐसा तो है नहीं कि आज हम ऐसे हैं तो ऐसे ही रहेंगे।
हाँ। अच्छा।
पर ना मेरे पास एक स्कीम है जिससे हमें अमीर हो सकते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा। क्या
बताओ पहले, तुम करोगे तो?
क्या करना है?
सच बता रही हूँ, हकीकत में।
क्या बता, बता
पहले बताओ करोगे
क्या करना है?
ना? हाँ या ना में जवाब पहले तुम हैं करोगे?
पहले बताएगी तो सही, करना क्या है? हाँ करूंगा, बता। बोल करूंगा। हम्म।
यार मुझे बोलना तो नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म।
मेरी एक ना फ्रेंड है, वो बहुत बहुत मतलब बहुत पैसे वाली है, वो अच्छा खासा घर बार है उसका, बहुत पैसे वाली है वो, इकलौती है वो।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
तो वो ना तुमको पसंद करती है।
अच्छा जी। कौन है?
और तुम है, मेरी एक फ्रेंड है मैंने,
शक्ल तो दिखा, मैंने देखा उसे।
हाँ तुमने नहीं देखा उसने, पर तुमको बहुत बार देखा है,
मेरे को कहाँ देखा उसने?
मैंने दिखाया था ना
अच्छा।
जब।
अच्छा। तो
तो वो कह रही कि ना वो तुमसे शादी करना चाहती है, और अगर और ना शादी के बाद वो तुमको, मेरे को, बाबू को अपने घर में रखेगी, और वो सारे जो घर वर होगा ना वो सब वो मुझे दे देगी।
हाँ। अच्छा। अच्छा। तो फिर तूने क्या बोला?
मैंने बोला, मैंने बहन देख मैं अभी कुछ नहीं कह सकती, पहले मैं उनसे वो बात करूँगी, पूछूंगी, फिर बताऊंगी।
हम्म। हम्म। पागल हो गया है क्या?
पागल की क्या बात है इसमें?
फिर चूतिया वाली बातें कर रही है।
क्या हो गया, क्या हो गया,
हम्म। क्या हो गया क्या
क्या हो गया, क्या?
है? अच्छा, तू मेरे को किसी और से शादी कर लेने देगी है?
तो यार एक बात बताओ, हर कोई चाहता है अच्छा खासा कपड़े लत्ते, घर मकान,
हाँ। तो मतलब अपने पति को बेच दो।
तो बेच थोड़ी रही हूँ मैं।
अच्छा। तेरे को अच्छा लगेगा वो भी मेरे साथ सोएगी और तू अलग सोएगी? अच्छा लगेगा तेरे को?
क्यों सोएगी, मैं तुमको अपने साथ सुलाऊंगी।
तो वो फिर वो फिर तेरे को क्यों देगी पैसा वो? ये बता।
अरे पहले तुम हाँ तो करो, मैं सब कुछ देख लूंगी।
हाँ। फोटो तो दिखा उसकी, मेरे को तो दिखा।
इसको देखा
वो नहीं मम्मी। कौन है वो जो हम पे फिदा हो गई?
ये है।
यार हॉट है ये तो बहुत ज़्यादा।
तो बताओ,
यार क्या फिगर है इसका तो।
तो बताओ ना फिर।
ये तो तेरे से भी बहुत ज़्यादा सुंदर है यार। कहाँ रहती है?
यहीं रहती है पास में।
यार ये तो बहुत सुंदर है।
हम्म,
हम्म।
सही नहीं तो तुम करोगे?
सही नहीं। तेरे को कोई दिक्कत तो ना होएगी?
मुझे क्या दिक्कत होगी?
हम्म। देख ले।
हाँ हाँ
मैं तो कर लूँगा, कर ले बात।
कर लोगे तुम पक्का?
बिल्कुल। हाँ।
तो बात चलाऊँ?
देगी ना पैसे, देगी ना पर?
पैसे देगी, घर देगी, सब देगी।
अच्छा जी। सब कुछ देगी? सब। वो भी देगी?
हम्म,
हाँ तो ठीक है, बस चला बात, कर बात। देख ले, तेरे को कोई दिक्कत तो ना होएगी ना?
कर लो ना।
तो कोई दिक्कत तो ना है ना? मेरे को तो कोई दिक्कत ना है। तू बता अपनी। चल तो ठीक है फिर। इसको दिक्कत हो रही है। इसको दिक्कत हो रही है। कर फिर बात करना सही ला, मेरी बात करना, मैं बात करूँ।
तुम कितने गंदे इंसान हो ना,
क्या गंदा इंसान हूँ?
कितना क्या ही बोलूं। मैं तो सिर्फ तुमसे मजाक कर रही थी, सिर्फ तुम्हारे थॉट्स देख रही थी कि तुम क्या सोचते हो इस बारे में।
क्या सोचता हूँ अभी तो तू ही कह रही है।
हम्म, तो मैं सिर्फ तुमसे मजाक कर रही हूँ, मैं सिर्फ तुम्हारे दिल की वो देख रही हूँ कि तुम कितना प्यार करते हो मुझसे। अगर मैंने तुमसे यूं बोल दिया कि कोई लड़की हमको इतना सब कुछ दे रही है और मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तुम शादी करोगे तो तुम हाँ बोल दोगे?
अम्म, तो तू ही रजामंदी थी इसमें।
मेरी रजामंदी है तो मतलब,
तो तू ही तो बोल रही, तू पावली गांड है क्या? पहले तो बोल बोल के फिर तू ऐसे कर रही है अब।
तो तुमको तो ये बोलना चाहिए ना कि भाई मेरी शादी हो रखी है, मेरा एक छोटा बच्चा है, मैं तेरे से प्यार करता हूँ या कुछ। तुमने तो ऐसा कुछ भी नहीं बोला, तुमने तो सीधा यूँ बोल दिया ये तो बहुत सुंदर है, तेरे को तो कोई दिक्कत नहीं है, पैसे देगी ना, वो देगी ना, और क्या कहता है हाँ मैं तो कर लूँगा। तुम तो बहुत ही ज़्यादा बेकार इंसान हो, तुम तो बहुत।
बेकार की क्या बात है, वो तेरे से सुंदर वो।
हाँ तो सुंदर है तो तुम शादी कर लोगे?
हाँ तो फिर। तो तू ही बोल रही थी, मैं तो कर लेता।
मैं तो कर लेता। तुम तो बहुत ही बेकार इंसान हो, पता नहीं मेरी किस।
पहले तूने बोला क्यों है?
तो भाई दुनिया टेस्ट कर ले हुआ है अपने हस्बैंड का, अपने वाइफ का, कोई भी कर ले हुआ है, देख ले हुआ है कि वो कितना प्यार करा है उससे।
हाँ। क्या टेस्ट कर ले वह? अच्छा।
मैंने तो तुमको देख लिया, तुम तो मुझसे रत्ती भर भी प्यार ना करते।
अच्छा। अच्छा अब तू बहाना लगा रही है, तेरे को कहीं जाना है ना?
मुझे तो कहीं नहीं जाना, मुझे तो कहीं नहीं जाना, मेरे को तो कहीं।
मेरे से लड़ाई करके जाना है तेरे को जानबूझ के। पहले सब कुछ बोल के। हाँ।
मेरे को कहीं नहीं जाना, इसकी कसम मुझे कहीं नहीं जाना।
पहले सब कुछ बोल के मेरे से, तो फिर क्यों पहन के बैठी थी साड़ी वाड़ी यहाँ?
मैंने सिर्फ इंस्टाग्राम की रील्स बनाने के लिए रेडी हुई थी।
है मेरे से ना दिमाग तो मार मत, ठीक है ना? पहले खुद ही बोल बाल के सब कुछ। हाँ ले देख कितने पागल बना है, देखिए।
मैं सिर्फ तुम्हारे साथ ना prank करने की सोच रही थी
क्या कैसा prank?
कि तुम क्या बोलते हो क्या नहीं बोलते। ये सिर्फ एक छोटा सा prank था, कोई रियलिटी नहीं थी। पर तुम बहुत बेकार हो, दिल से बोल रही हूँ।